Dosto ish video maine मैं आपको बताने वाला हूं कि अपने Computer या laptop से Aadhar card kaise download करें। अगर आपको पुराना Aadhar card download करना है या फिर आपने नए Aadhar card के लिए अप्लाई किया था, आप उसको download करना चाहते हैं तो वीडियो को एंड तक देखते रहिए। तो दोस्तों सबसे पहले आपको कोई सा भी एक ब्राउज़र ओपन कर लेना है अपने laptop या Computer में। यहाँ पर देखिए एक सर्च बार है, यहाँ से सर्च कर लीजिए ई डी जे ई, तो आपको माइक्रोसॉफ्ट एज ब्राउज़र मिल जाएगा। या फिर आप सर्च कर लीजिए इंटरनेट एक्सप्लोरर, ये भी एक ब्राउज़र है इंटरनेट एक्सप्लोरर करके, आप इसको भी यूज़ कर सकते हैं। या फिर मोजिला फायरफॉक्स हो वो ओपन कर लीजिए। मेरे पास क्रोम है, मैं क्रोम को ओपन कर लेता हूँ। ब्राउज़र में आने के बाद यहाँ पर आपको सर्च करना है U I D I A, U I D I A, इसको एंटर कर दीजिए। अब देखिए यहाँ पर आपको सबसे पहले नंबर पर U I D A I dot G O V dot in करके वेबसाइट मिलेगी। यही वेबसाइट आपको ओपन करनी है, ये गवर्नमेंट के ऑफिशियल वेबसाइट है, तो इसको मैं क्लिक कर लेता हूँ। अब यहाँ पर आपको कई सारे लैंग्वेजेस देखने को मिलेंगे। आप जिस भी लैंग्वेज में कंटिन्यू करना चाहते हैं वो आप सिलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पर मैं इंग्लिश कर लेता हूँ। वेबसाइट में आने के बाद कुछ इस प्रकार से आपको इंटरफेस मिलेगा। हो सकता है थोड़ा बहुत चेंज हो, टाइम के साथ थोड़ा बहुत चेंज होता रहता है, लेकिन कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब देखिए सबसे ऊपर में ही आपको पहले नंबर पर एक ऑप्शन मिलेगा अपडेट Aadhar card, उसके नीचे एक ऑप्शन है गेट आधार। तो गेट आधार में आप देखेंगे यहाँ पर कई सारे लिंक्स बने हुए हैं। यहाँ देखिए ब्लू कलर से लिंक बना हुआ है, इसमें एक ऑप्शन है download आधार का। यहाँ download आधार पर आप क्लिक कर दीजिए, फिर आपके सामने एक नया टैब ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है। अब यहाँ पर देखिए आपको एक ऑप्शन मिलेगा download आधार का, आपको यहाँ download आधार पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे। एक है आधार नंबर, अगर आपके पास Aadhar card पहले से ही बना हुआ है उसको आप download करना चाहते हैं तो आधार नंबर वाला सेलेक्ट कीजिए। अगर आपका Aadhar card अभी भी नहीं बना है, आपने अप्लाई किया था, तो उसमें आपको एक इनरोलमेंट आईडी मिलेगी, इनरोलमेंट नंबर होगा, वो अगर आपके पास है तो आप ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आधार नंबर वाला सेलेक्ट कर लेता हूँ, मेरे पास आधार नंबर है। तो यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर डालना है, फिर कैप्चा डालना है। तो चलिए मैं एंटर कर देता हूँ अपना आधार नंबर और कैप्चा। तो मैंने अपना आधार नंबर डाल दिया है। फिर यहाँ पर आपको कैप्चा डाल देना है। कैप्चा में देखिए जो स्मॉल लेटर है उसको स्मॉल में लिखिएगा, जो कैपिटल में उसको कैपिटल में लिखिएगा। तो यहाँ पर मैं डाल देता हूँ कैपिटल यू एफ, उसके बाद सेवन, फिर कैपिटल यू, उसके बाद जीरो, फिर ओ। तो कैप्चा अगर आपका गलत हो गया तो कोई डरने की बात नहीं है, यहाँ पर आप रिफ्रेश करके नया कैप्चा भी देख सकते हैं। फिर यहाँ पर आपको सेंड ओटीपी पर क्लिक कर देना है। जैसे आप सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे तो आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर ओटीपी जाएगा, जो आपने अपने Aadhar card में रजिस्टर किया होगा उसी मोबाइल नंबर पर ओटीपी जाएगा। तो वो ओटीपी आपको यहाँ पर एंटर कर देना है। तो मेरा ओटीपी आ चुका है, यहाँ पर मैं ओटीपी डाल देता हूँ साठ इकतीस अट्ठावन।
ओटीपी डालने के बाद आपको वेरीफाई एंड download पर क्लिक कर देना है। अगर आपका ओटीपी नहीं आया है तो यहाँ रीसेंड ओटीपी का ऑप्शन मिलेगा थोड़ी टाइम बाद, उस पर क्लिक करके आप दोबारा से ओटीपी मंगवा सकते हैं। तो यहाँ वेरीफाई एंड download पर क्लिक कीजिए। अब आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका Aadhar card ऑटोमेटिक download भी हो जाएगा पीडीएफ के फॉर्म में। यहाँ देखिए download हो गया है। अब इसको ओपन कैसे करना है यहाँ पर बता रहा है, combine of the first four letter of your name in capital letter and year of birth in Y Y format. यानी कि आपके Aadhar card में जो भी नाम है उसका पहला चार अक्षर कैपिटल लेटर में लिखना है। उसके बाद आपको अपना जन्म तिथि का साल लिखना है। जो भी आपके जन्म तिथि का साल है वही पर लिखना है, महीना और डेट मत लिखिएगा। तो चलिए हम लोग इसको ओपन करते हैं। यहाँ से हम चले जाते हैं डाउनलोड्स में, इसको हम डबल क्लिक करके ओपन करते हैं। अब देखिए यहाँ पर पासवर्ड मांग रहा है, तो यहाँ पर मैं पासवर्ड डाल देता हूँ। तो मैंने पासवर्ड डाल दिया है। इसके बाद ओके पर क्लिक कर देना है। जैसे आप पासवर्ड डालकर एंटर करेंगे तुरंत से आपका Aadhar card यहाँ पर ओपन हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं मेरा Aadhar card ओपन हो गया है। मैंने ब्लर किया हुआ है सिक्योरिटी पर्पज़ की वजह से। आप चाहें तो इसको प्रिंट भी करा सकते हैं। जिस प्रकार से आपका Aadhar card आता है सेम उसी प्रकार से यहाँ पर डिजिटल फॉर्म में download हो गया है। तो इस प्रकार से आप अपने Computer या laptop से बहुत ही आसानी से अपना Aadhar card download कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से पूछ लीजिएगा।